बस आपको करना क्या है ना कि कुर्सी की पेटी बांध लेनी है, मौसम फिर से बिगड़ने वाला है। और एक बात तो सही है कि ठमठेक ठोकता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़, तो मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है।
हेलो रॉक स्टार्स, तो खुशी भी होगी गम भी होगा, रीनीट होगा। जो कल तक चांसेस थोड़ा कम दिख रहे थे, कल के बाद चांसेस बढ़ गए हैं और ये सभी बच्चों को पता है, सभी बच्चे अपडेटेड हैं। लेकिन क्या रीनीट होने की खुशी ही काफ़ी है या नीट कैंसिल हो जाए एक खुशी ही काफ़ी है? क्योंकि आपकी जर्नी एग्ज़ाम दोबारा होने तक ख़त्म नहीं होती, आपकी जर्नी तब ख़त्म होगी जब आप मेडिकल कॉलेज में पहुंच जाएंगे, अपने चहेते मेडिकल कॉलेज में। तो इसका तो जश्न हम मनाएंगे ही, रीनीट हो, और चांसेस निन्यानवे परसेंट हो चुके हैं कि होंगे, ठीक है। और जल्दी ही हो सकता हो कि कोई ऑफिशियल डिक्लेरेशन भी आ जाए, लेकिन इसके लिए हमें तैयार भी तो होना चाहिए। केवल हमारा मोटो या हमारा जो भी था वो ये थोड़ी था कि जो neet exam हमने दिया है वो कैंसिल ही हो जाए बस। हमने तो neet exam की तैयारी शुरू की थी कि भैया हमें मेडिकल कॉलेज में पहुंचना है। हर बच्चे का ख्वाब यही था कि इस एग्जाम के थ्रू हम मेडिकल कॉलेज में पहुंचेंगे, और सबने लगभग मेहनत की होगी। अभी समस्या क्या आएगी, बहुत सारे बच्चों का टच खत्म हो चुका होगा। और मैं इतना दावे से इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यार किसी भी काम को हमें पता है कि जो बंदा तैयारी किए करने में लगा होगा ना, उसने पाँच जून के लिए झोंक लगा दिया होगा, झोंक दिया होगा खुद को। बहुत छोटा सा एग्जांपल दिया, जैसे आपकी डेढ़ घंटे दो घंटे की क्लास होती है ना, तो उसमें हम आठ क्लासेस के बराबर की एनर्जी लेके आते हैं। जब हो सकता हो कि इसी स्टूडियो से हम बाहर जाते हैं तो हम बैठने के हालत में नहीं होते, हम इतना एनर्जी लगाते हैं क्लास में। तो आपने तो अपने कैरियर बनाने के लिए साल भर एनर्जी लगाई थी कि पाँच तारीख को एग्जाम देना है और मस्ट फोड़ना है और मेडिकल कॉलेज पहुंचना है, और किसी कारण बस मान लीजिए दोबारा उतनी एनर्जी कलेक्ट करनी पड़े, तो ऐसा नहीं है कि सुना होगा आपने, energy neither can be created nor be destroyed. जो आपने पढ़ा है वो आपका है, बस थोड़ा सा आंखों के सामने से गुजरने की जरूरत है। क्योंकि एग्जाम थी जब पांच तारीख को, तो आपने सब चीजें गुजारी थी। तो अभी बहुत सारे बच्चे अगर ऐसा डिसीजन आए या डिसीजन आने का थोड़ा भी आहट बन रहा है, तो बहुत सारे बच्चे परेशान भी हो रहे होंगे, ओ सब भूल गया, कैसे करेंगे। यही समय है कि काम रहना, एकदम एकदम शांत रहना, सिनेरियो को समझना है। ऐसा नहीं है कि रीनीट होगा तो केवल आपके लिए होगा या केवल किसी एक इंडिविजुअल के लिए होगा। रेस की लाइन फिर से समान होगी, यानी आप जहां थे वहां से ही रेस चालू होगी। जो रिकॉल करना है आपको, जो चीज़ें आपने समेटी थी 5 मई के लिए, 5 मई तक जितना आप तैयार थे उतना ही re neet के दिन भी आपको तैयार रहना पड़ेगा। घबराने की जरूरत नहीं है। बस आपको करना क्या है ना कि कुर्सी की पेटी बांध लेनी है, मौसम फिर से बिगड़ने वाला है। और एक बात तो सही है कि ठमठेक ठोकता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। इतना भी इम्पॉसिबल नहीं होगा, इतना भी हर्डल नहीं आएगा। जरूरी ये था, जरूरी ये है कि सबके साथ न्याय हो, अन्याय ना हो, क्योंकि आगे आने वाले जो आपके जूनियर्स हैं 2025 2026 के माध्यम से, उनको भी कम निराशा नहीं थी आपके इस NEET 2024 के रिजल्ट से, उनको भी निराशा है, क्योंकि वो आपको देख के ही तो आगे बढ़ रहे थे। और जब आगे अंधेरा रहेगा तो निराशा तो दिखेगी। तो कहीं ना कहीं हम लग रहा है कि नीट होगा, बहुत सारे साक्ष्य, बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। हम 100% तो नहीं बोल रहे, लेकिन 99% ही अगर हो, हम कह रहे हैं कि अगर 1% ही चांस हो, तो क्या उस 1% के लिए हम पीछे हट जाएंगे क्या कि नहीं भैया हम पढ़ाई नहीं करेंगे, नहीं भैया re neet का बस डिमांड करते रहेंगे। हमारा टारगेट ये थोड़ी था, हमारा टारगेट था मेडिकल कॉलेज में पहुंचना। वो तो इत्तेफाक हुआ, एक दुर्घटना मान लीजिए इसे हुई कि जिसकी वजह से इतने सारे हर्डल, इतने सारे डिलेमाज आए, बहुत सारी समस्याएं, बहुत सारी परेशानियां, बहुत सारे बच्चों ने बहुत बुरे दिन देख लिए इसमें, बहुत बुरे दिन। ठीक है, तो इन सब बातों को ध्यान रखिए। यानी what is our target, हमारा टारगेट है मेडिकल कॉलेज पहुंचना, पहले तो ये दिमाग में रख लीजिए। दूसरा, अपने दिमाग को हर पल बताते रहिए कि नहीं, सब चीज़ें आती हैं तुम्हें, बस थोड़ा सा एक बार तुम्हारे सामने से गुजार दूंगा, फिर तुम पुराने जैसी हो जाओगी। ये विश्वास रखना पड़ेगा, इस चीज़ को हटाना पड़ेगा दिमाग से कि चीज़ें भूल रही हैं। टीचर्स तो आपके साथ रहेंगे, हम आपके हर समस्या में साथ रहेंगे, आपके इस समस्या में कि भूल रहा है, याद आ रहा है, कैसे करें, इतना ही मिला, लेकिन इससे पहले आप अपने आप को मेंटली प्रिपेयर जरूर कर लें, क्योंकि मेंटल प्रिपरेशन बहुत जरूरी है। नहीं तो जैसे ही डेट अनाउंस हो, मान लो जो कि 20 दिन 30 दिन जो भी मिले, तब लगेगा अरे अब 30 दिन में पूरा सिलेबस कैसे होगा, और ये होता है। तो इसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहें कि चलो हमारा तैयार था, अब 30 दिन एक्स्ट्रा मिला, इस बात को मान के चलिए आप।
तीस दिन, चालीस दिन, बीस दिन जो भी मिले, अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन इसको लेके चलिए, अभी पढ़ाई से मुख मत मोड़िए। और ये तो आदत है जो अब जो डॉक्टर बनने जा रहे हैं उसे ज़िंदगी भर पढ़ना पड़ेगा, तो अभी क्यों ख़त्म करना। कोई एक एग्जाम में सक्सेसफुल हो जाना हमारा टारगेट थोड़ी था। हम तो अपने टारगेट को, अपने सक्सेस को एक छोटे-छोटे स्टेप्स में रखते हैं। उसी सक्सेस का एक छोटा सा स्टेप है neet exam में क्वालिफाई हो जाना और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में पहुंच जाना। सक्सेस तो हम ज़िंदगी भर तलाशते रहेंगे। एमबीबीएस करेंगे, फिर पीजी के लिए पीजी करेंगे, फिर डीएमएमडी के लिए, ऐसे तमाम चीज़ों के लिए लड़ते रहेंगे। और भी आगे बढ़ने के लिए हमें ज़िंदगी भर काम करते रहना पड़ेगा। बस आपको करना क्या है, अपने दिमाग को काम रखना है। और हमने डिमांड की है, अगर आपने डिमांड की, आप बच्चों ने डिमांड की कि इनजस्टिस हुआ है, तो सही मायनों में आपके साथ जस्टिस तब होगा जब इस समय को यूटिलाइज भी आप करेंगे। सही मायनों में आप तभी सक्सेसफुल माने जाएंगे जब जो भी आपको समय मिले। हमारा काम है आपको बेहतर तरीके से समझाना, इन बातों को दिमाग में रखना आपका काम है। अच्छा लगे अच्छी बात, नहीं अच्छा लगे आपकी अपनी राय, लेकिन फिर भी अगर हमने डिमांड की है कि रीनीट होनी चाहिए और जिसके कि चांसेस बढ़ रहे हैं, तो हमें इस स्टेट के लिए भी तैयार आना चाहिए, इस मेंटल स्टेट के लिए भी तैयार आना चाहिए कि अगर हमें दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, तीस दिन जो भी टाइम मिले अगर हमें इस माहौल में, तो हमें एक बार अपने आप को फिर से उसी काबिलियत पे लाना है, इतना पढ़ना है कि मेडिकल कॉलेज हमसे पीछे ना रह जाए इस बार। ये बात जरूर याद रखिएगा। तो एकदम गहरी सांस लीजिए, कुर्सी की पेटी बांधिए, मौसम बिगड़ेगा लेकिन आप सोचिए, अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज को आंखों में रखिए, सपना बसाइए और पाने की तलाश में दौड़ उठिए। पढ़ाई कंटिन्यू रखिए, मैसेजेस आपको मिलते रहेंगे, अपडेट्स आपके मिलते रहेंगे और हम भी आपके साथ ही हैं। ऐसा नहीं है कि हम आपको अकेला छोड़ देंगे। हम टीचर्स, चाहे जिस भी प्लेटफॉर्म की बात हो, सभी टीचर्स आपके सभी सिचुएशन, सभी हालात में आपके साथी हैं। रीनीट होगा तो अगर आप रात भर जग के पढ़ेंगे तो हम आपको जग के पढ़ाएंगे भी। बस इसी विश्वास के साथ कि जो भी हमारा बच्चा है, जो भी हमारे बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं, जिन्होंने सपना देखा था कुछ दिन पहले कि मेडिकल कॉलेज पहुंचना है, उनको मेडिकल कॉलेज पहुंचाएंगे हम लोग। तो पढ़ लीजिए आप भी, एकदम टेंशन छोड़िए और पढ़ाई स्टार्ट करिए, रीस्टार्ट। धन्यवाद।